हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि रोज की तरह आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आज भी लेकर आई हूँ कुछ स्मार्ट टिप्स एंड ट्रिक्स जो आप अगर यूज करोगे तो आपके घंटों का काम मिनटों में हो जाएगा, साथ ही आपकी ये खूब सारी बचत करेंगे। वीडियो के एंड तक जरूर देखिएगा, पसंद आए तो दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो चलिए दोस्तों, बिना देरी के आज का ये यूजफुल वीडियो शुरू कर लेते हैं। दोस्तों, आज का जो पहला और यूजफुल टिप है वो है यहाँ पर शर्ट को लेकर। हम सभी के घर पे छोटे बच्चे तो होते ही हैं, लेकिन जब भी वो क्या करते हैं ना, इस तरह से बटन लगाते हैं तो कई बार इतना ज़्यादा टाइट होते हैं कि बेचारे लगा नहीं पाते और बार बार हम लोगों के पास आते हैं और बोलते हैं कि मम्मी इस शर्ट का बटन नहीं लग रहा है, इसको लगा दीजिए। और हम भी जब इसे लगाते हैं ना तो बहुत ही ज़्यादा टाइट होते हैं, हमारे हाथों में भी ये दर्द कर देता है, क्योंकि कुछ दिन यूज़ करने के बाद ही ये थोड़ा सा ढीले होते हैं। तो इस तरह की जो भी शर्ट वगैरह है जिसके बटन टाइट हैं, बच्चे नहीं लगा पा रहे हैं या आप नहीं लगा पा रहे हैं, तो एक छोटा सा ट्रिक ज़रूर से यूज़ कीजिएगा। आपको क्या करना है, यहाँ पर लेना है सेफ्टी पिन। सेफ्टी पिन का जो पीछे वाला हिस्सा होता है ना, ये देखिए इस तरह से आपको शर्ट के अंदर घुसा देना है और ये देखिए आपको बटन में इसको इस तरह से अटका देना है। बहुत ही आराम से अटक जाता है और बस इसको इस तरह से खींच लीजिए। आप तो करिए ही करिए, साथ ही आपके घर में जो बच्चे हैं ना उनको तो ये ट्रिक ज़रूर से सिखा दीजिएगा, जिससे वो ना इमरजेंसी में इस ट्रिक का यूज़ करके अपने शर्ट के बटन बहुत ही आसानी से लगा पाएँ। कभी-कभी होता है ना, कोट वगैरह होता है, ब्लेज़र वगैरह होते हैं हमारे, तो उनके बटन बहुत टाइट होते हैं, तो ये ट्रिक आप यूज़ कर सकते हैं। ये देखिए लग गए ना फटाफट से। I hope दोस्तों ये वाला ट्रिक आपके बहुत ज़्यादा काम आएगा, तो इसको भी ट्राई ज़रूर करके देखिएगा। दोस्तों अगला जो टिप है वो आपके लिए इस बार तो बहुत ज़्यादा काम आने वाला है। खासकर अभी देखिए सर्दी का टाइम चल रहा है और हमारे घर में जो घी होता है वो आपने देखा होगा एकदम जमा हुआ रहता है और हम सोचते हैं कि इसके लिए हाथ से खुरद के निकाल लें या फिर चम्मच से निकाल लें, तो इतना ज़्यादा ये हार्ड हो जाता है कि इसे निकालना ना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। तो इसके लिए एक बहुत ही बढ़िया सा मैं टिप लेके आई हूँ जिससे आपको ये दिक्कत नहीं होगी। अब देखिए आपको क्या करना है, आपको यहाँ पर चम्मच लेना है और चम्मच को अच्छे से गैस पर आपको गर्म कर लेना है। अब गैस पे गर्म करने के बाद ये देखिए ये जो चम्मच है ना, आप इस तरह से घी के अंदर डालोगे ना तो इसकी गर्माहट की वजह से आपका जो घी है ना वो मेल्ट होता चला जाएगा। कई बार होता है ना हम सब्जी वगैरह में डालते हैं, रोटी वगैरह चुपड़ते हैं, तो फिर हमें अलग से कटोरी में लेकर घी गर्म करना पड़ता है। लेकिन इस तरह से आप चम्मच को गर्म कर लोगे ना तो बहुत ही आसानी से आप इस तरह से पिघला हुआ घी सब्जी के अंदर या फिर रोटी के अंदर लगा पाओगे। बहुत ही बढ़िया सा टिप है, इन सर्दियों इसको ट्राई ज़रूर कीजिएगा। इससे दोस्तों जो जमा हुआ घी है ना वो निकालने में ना आपको बहुत ही ज़्यादा आसानी हो जाएगी। तो है ना दोस्तों बहुत ही यूजफुल सा आइडिया, तो वीडियो को जरूर से शेयर कर दीजिएगा जिससे और लोग भी इस टिप को देखकर अच्छे से घी को निकाल पाए। दोस्तों अगला जो ट्रिक है वो है मेरा यहाँ पर मिक्सी को लेकर। मिक्सी एक ऐसी चीज़ है हम सभी के घर पर होती है, तो आज मैं आपको मिक्सी से जुड़ी एक ऐसी जानकारी दूंगी जो आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। साथ ही मैं आपको बताऊंगी कि मिक्सी पर हम बिंदी को किस तरह से यूज़ करें जिससे कि हमें बहुत सारा फ़ायदा होने वाला है।
कई बार दोस्तों आपने देखा होगा अचानक से हम प्याज, कोई मसाला वगैरह इसके अंदर पीसते हैं तो ये चलते चलते अचानक से रुक जाती है, हमें समझ ही नहीं पड़ता है कि भाई ये अचानक से क्या हो गया, हमारी मिक्सी तो अच्छी चल रही थी, ये बंद कैसे हो गई। तो इसका रीज़न है देखिए ये, कई बार क्या होता है जब हम ज़्यादा चीज़ें पीसते हैं इसके अंदर या ज़्यादा इसका यूज़ करते हैं तो ज़्यादा लोड होने की वजह से दोस्तों क्या होता है ना, ये बंद हो जाती है। लेकिन ना हमें ये बात पता ही नहीं होती है और हम सीधे उठाकर इसको दुकान पर भेजते हैं। तो आपकी मिक्सी कभी भी ऐसे अचानक से बंद हो जाए तो आप ना पहले एक काम कीजिएगा, इसको उल्टा करके रखिएगा और इसके नीचे यहाँ पर देखिए ये जो बटन है ना, इसको आपको इस तरह से दबाना है। जब आप इस तरह से दबाओगे और दोबारा से मिक्सी को ऑन करोगे तो आप देखोगे कि आपकी मिक्सी पहले की तरह चलना शुरू हो जाएगी। हम लोगों को ये बात पता ही नहीं होता है और हम सोचते हैं कि हमारी मिक्सी में कोई ना कोई खराबी आ गई है जिसकी वजह से इसने चलना बंद कर दिया है। तो ये ट्रिक ज़रूर से यूज़ करना और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा मम्मी, दादी, नानी, चाची सबको शेयर कीजिएगा। चलिए अब मैं बताती हूँ कि किस तरह से हम बिंदी को अपनी मिक्सी में यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों इसके जो ये पैर होते हैं ना, इनमें एक रबड़ लगी हुई होती है जो कि अच्छे से मिक्सी को ग्रिप देती है। जहाँ पर भी हम इसको खड़ा करते हैं ना, अच्छे से खड़ी रहती है। तो कई बार क्या होता है दोस्तों, इसके जो ये पहिए हैं, यानी कि जो इसके जो पैर हैं, वो क्या होता है ना, उनमें जो रबड़ लगा हुआ होता है वो टूट जाता है। इससे ये अच्छे से स्टैंड नहीं कर पाता है। बार बार हम इसमें कुछ पीसते हैं ना तो आगे पीछे सरकता है। तो इस तरह से जो बड़ी बड़ी बिंदी होती है मार्केट में आपको आराम से मिल जाएगी, वो आपको ले लेनी है। और इस तरह से देखिए इसके जो जो पैर हैं इसमें आपको इस तरह से इसको फंसा देना है। मतलब इसमें जो गोंद होता है ना तो ये अच्छे से एकदम चिपक जाती है और चिपकने के बाद ये जल्दी से छूटती नहीं है। और इस तरह से लगाने के बाद आप इसको उठाकर रखोगे ना तो आप देखोगे बहुत अच्छे से इसकी ग्रिप बन जाती है, ठीक है, ये जल्दी से फिसलती नहीं है। I hope दोस्तों ये वाला ट्रिक और जो पहले वाला ट्रिक मैंने आपको बताया दोनों आपको बहुत ज़्यादा पसंद आए होंगे। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स फैमिली में शेयर जरूर कर दीजिएगा। अगला जो टिप है वो है मेरा यहाँ पर पूड़ियों को लेकर। कई बार जब हम पूड़ी वगैरह बनाते हैं तो हमें समझ नहीं आता कि जो तेल है वो कितना ज़्यादा गर्म हुआ है। कई बार तो बहुत ज़्यादा गर्म हो जाता है और जैसे ही हम पूड़ी उसमें डालते हैं ना बिल्कुल लाल हो जाती है और फिर जैसे ही हम निकालते हैं ना तो अंदर से वो कच्ची रहती है। तो कभी भी आप जो पूड़ी है उसे तलने जा रहे हो, कचौड़ी तलने जा रहे हो, तो आपको क्या करना है, एक टूथपिक लेना है और इस तरह से देखिए डालकर आपको देखना है। जैसे ही आप इसको डालोगे ना तो देखिए इस तरह से ना बबल्स बनना शुरू हो जाएंगे उसके अंदर। और जैसे ही बबल्स बने तो आप समझ लीजिएगा कि आपका जो तेल है बढ़िया से एकदम गर्म हो चुका है। और फटाफट से आप क्या कीजिएगा, आपकी जो पूड़ियाँ हैं ना उसके अंदर तल लीजिएगा, बिल्कुल भी काली नहीं पड़ेंगी, जलेंगी नहीं। और एक छोटा सा काम और कीजिएगा, आपको क्या करना है, जैसे ही कचौड़ी बनाए या पूड़ी बनाए थोड़ा सा नमक ले लीजिएगा और नमक इसके अंदर डाल दीजिएगा। आप सोच रहे होंगे नमक क्यों डाल रहे हैं, तो दोस्तों कई बार आपने देखा होगा कि जब हम पूड़ी वगैरह कुछ भी फ्राई करते हैं तो बहुत ही ज़्यादा वो ऑयल पी लेती है।
जैसे कि हम अपने हाथों में उसको लेते हैं ना तो एकदम तेल तेल सा हो जाता है, खाते हैं तो मुँह में तेल तेल सा हो जाता है, तो वो प्रॉब्लम आपको बिल्कुल भी नहीं होगी। तो इस टिप को ट्राई करके ज़रूर देखिएगा। कचौड़ी, पूड़ी कुछ भी बनाएं या फिर पकौड़ी वगैरह बनाएं ना, तब भी आप इसे यूज़ कर सकते हैं। I hope दोस्तों ये वाला ट्रिक भी आपको बहुत ज़्यादा पसंद आया होगा। तो ट्राई करने के साथ साथ इसको ज़रूर से शेयर कीजिएगा, जिससे और लोगों को भी ये टिप पता चल सके। तो चलिए दोस्तों फटाफट से अपना अगला ट्रिक भी देख लेते हैं। दोस्तों अगला जो ट्रिक है वो भी मेरा यहाँ पर बिंदी को ही लेकर है। कभी-कभी क्या होता है, हम पार्टी वगैरह में जाते हैं और बिंदी को इस तरह से लगाते हैं, लेकिन कई बार हम मुंह पोंछते हैं और मुंह पोंछने के साथ ही साथ हमारा जो बिंदी होता है वो छूट के इस तरह से गिर जाती है। अब क्या होता है, हमारे पास बिंदी नहीं होती है, हमें बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है, या फिर हम पर्स में एक बिंदी का पैकेट लेकर जाते हैं। तो ये ट्रिक आपको बहुत ज़्यादा काम आएगी, इसको फॉलो करके ज़रूर देखिएगा। आप कभी भी कहीं पे बाहर जा रहे हो ना, तो जाने से पहले आप एक काम कीजिए, जो आपका बिंदी का पैकेट है ना, आपको क्या करना है, फ्रीजर के अंदर उसको रख देना है। फ्रीजर के अंदर रखने के बाद आपको लगभग पाँच से दस मिनट के लिए इसको इसी तरह से छोड़ देना है और इसके बाद इसको इस तरह से देखिए निकाल लेना है। इसके बाद दोस्तों जो भी बिंदी आप लगाओगे ना, आप देखोगे वो इतनी ज़्यादा पक्की हो जाएगी, आपको चाहे कितना भी पसीना आएगा वो बिल्कुल भी छूटेगी नहीं। यहाँ पर देखिए वही पैकेट है, मैंने फ्रीजर के अंदर इसको रख दिया था। अभी मैं आपको अपने हाथ से रगड़ कर दिखा रही हूँ, ये बिल्कुल भी नहीं छूटेगा। इस ट्रिक को यूज़ करके ज़रूर से देखिएगा, पर्सनली बहुत ही ज़्यादा मुझे अच्छी लगी। तो ये देखिए बिल्कुल भी नहीं छूट रही है, एकदम पक्के से चिपक गई है। है ना दोस्तों, बहुत ही बाव वाला आइडिया। तो अपनी मम्मी दादी नानी को ये ज़रूर से बताइएगा। दोस्तों मशरूम की ये ट्रिक आपके बहुत ज़्यादा काम आएगी। कई बार क्या होता है, जब हम मशरूम लेके आते हैं और डायरेक्ट ही हम क्या करते हैं, इसकी सब्जी बना लेते हैं। आपको भी अगर मशरूम खाना पसंद है ना, तो एक छोटा सा ट्रिक फॉलो करके देखिएगा। कभी भी इसकी आप सब्जी बनाने जाए ना, उससे पहले आप इसको ना उबलने के लिए रख दीजिएगा। उबलने से आप देखोगे कि इसके अंदर बहुत सारा एकदम काला काला सा पानी निकलता है। और कई बार मशरूम खाने के बाद कई सारे लोगों को वो पचते नहीं हैं, अपच की शिकायत हो जाती है या फिर बहुत ही ज़्यादा वो गैस बनाता है। तो ये ट्रिक आप फॉलो करेंगे ना, तो इससे इसका स्वाद तो बढ़ेगा ही बढ़ेगा, साथ ही दोस्तों ये बिल्कुल भी नुकसान नहीं देते हैं। तो ये देखिए कितना काला काला सा पानी लगा है। तो आप मशरूम पकाइए ना, तो इस ट्रिक का यूज़ ज़रूर से करके देखिएगा। तो उम्मीद करती हूँ मेरी हर बार की वीडियो की तरह आज की ये वीडियो भी आपके बहुत ही ज़्यादा काम आएगी। कौन सा वाला टिप आपको सबसे ज़्यादा अच्छा लगा है मुझे ज़रूर से बताइएगा। कल फिर से मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। वीडियो को शेयर करना ना भूलें। Bye bye.